Maa Baglamukhi माता को लेकर हिंदू धर्म में विशेष मान्यताएं हैं। कहते हैं कि सभी प्रकार के संकट और शत्रुओं से बचाने वाली Maa Baglamukhi के सिर्फ दर्शन मात्र से ही भक्तों की सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं और मनोकामनाएं पूरी होती हैं। Maa Baglamukhi माता को लेकर ये मान्यता है कि दस महाविद्याओं बगलामुखी मां में इतनी शक्ति है कि जो भाग्य में लिखी चीजों को भी बदल सकती है। बता दें कि बगलामुखी देवी बाएं हाथ से शत्रुओं की जिह्वा का अग्रभाग और दाएं हाथ में मुदगर पकड़े हुए शत्रुओं का नाश करने वाली है। इतना ही नहीं, ये भी मान्यता है कि Maa Baglamukhi माता के स्तोत्र का श्रवण और पाठ करने से साधक को विद्या, लक्ष्मी, यश, कीर्ति, ऐश्वर्य, संतान सुख आदि की प्राप्ति होती है। वहीं कोर्ट कचहरी के मामलों और राजनीति आदि के मुकाबलों में भी विजय की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं Maa Baglamukhi माता के पावन तीर्थों के बारे में। मां पीताम्बरा। Maa Baglamukhi के फेमस मंदिरों में सबसे पहले दतिया का नाम आता है। दतिया में बना ये मंदिर महाभारत काल का माना जाता है। यहाँ Maa Baglamukhi को मां पीताम्बरा के नाम से पुकारा जाता है। मान्यता है इस मंदिर में माता का स्वरूप एक ही दिन में तीन बार बदलता है। माता के इस शक्तिपीठ में देश विदेश की कई नामी हस्तियां माथा टेक चुकी हैं। मां बमलेश्वरी। Maa Baglamukhi का एक प्रसिद्ध मंदिर छत्तीसगढ़ राज्य के राजनांदगांव जिले से लगभग 40 किलोमीटर दूर पहाड़ी पर स्थित है। यहाँ माता को मां बमलेश्वरी के नाम से जाना जाता है। यहाँ मंदिर में हर साल आश्विन और चैत्र की नवरात्रि में भव्य मेला लगता है। लोग दूर दूर से माथा टेकने मां दरबार के लिए आते हैं। त्रिशक्ति माता। बता दें कि माता बगलामुखी का एक मंदिर मध्य प्रदेश के नलखेड़ा में स्थित है। ये नलखेड़ा में लखुंदर नदी के किनारे बना यह मंदिर अत्यंत चमत्कारिक है। इस मंदिर को लेकर मान्यता है कि इसकी स्थापना महाभारत के युद्ध में विजय प्राप्त करने के लिए महाराजा युधिष्ठिर ने श्री कृष्ण के निर्देश पर की थी। वंथडी। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में स्थित Maa Baglamukhi का मंदिर वंथडी नामक स्थान पर है और मंदिर का नाम श्री 1008 बगलामुखी वंथडी मंदिर है। ये भी महाभारत काल में बना हुआ मंदिर है। मान्यता है कि इस मंदिर की स्थापना महाभारत काल में ही हुई थी। मंदिर में कांगड़ा के राजा सुशर्मा चंद्र घटोच ने माता की विशेष साधना की थी। कोटला। Maa Baglamukhi का एक मंदिर हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में है। भवन में जाने के लिए एक सौ अड़तीस सीढ़ियों को चढ़कर जाना पड़ता है। यह मंदिर भी महाभारत कालीन माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर में पांडवों ने अज्ञातवास के समय Maa Baglamukhi की साधना की थी।
खरगोन, मध्य प्रदेश के खरगोन में कुंदा नदी के किनारे प्रसिद्ध नवग्रह मंदिर Maa Baglamukhi का ही है। यहाँ मां की विशेष मूर्ति स्थापित है। ऐसा माना जाता है कि Maa Baglamukhi की पूजा करने से नवग्रहों से जुड़े सारे दोष दूर हो जाते हैं। मुंबा देवी, महाराष्ट्र में तुलजा भवानी के रूप में Maa Baglamukhi इस प्रदेश की कुल देवी हैं। इनका दूसरा नाम मुंबा देवी भी है। और बता दें कि मुंबा देवी के नाम पर ही यहाँ की राजधानी का नाम मुंबई रखा गया है। मुझे आशा है कि आपको मेरे वीडियो में साझा की गई जानकारी पसंद आई होगी। कृपया लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना।